हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपका अपने इस यूट्यूब चैनल Educational Gallery में। दोस्तों, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम क्लास नाइन्थ, नाइन्थ का हम अपने टॉपिक पढ़ रहे हैं atoms and molecule. Last two videos में हम एटम्स क्या होता है, एटम्स की डिस्कवरी किस प्रकार से हुई थी, Dalton atomic theory, law of conservation of mass, law of constant proportion, atom का सिंबल किस प्रकार से है, कौन-कौन साइंटिस्ट सिंबल देने के लिए, आ, किन किन के नाम है मतलब सिंबल्स में, जैसे बर्जिलियस के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने सबसे पहले सिंबल्स के बारे में बताया था, उससे पहले डाल्टन बताए थे लेकिन डाल्टन का सिंबल एक्सेप्टेड नहीं हुआ। इसके बाद भी आए आईयूपीएसी नियम क्या है सिंबल के लिए, हम वो सब फर्स्ट लेक्चर में देखे थे। इसके बाद हमने नेक्स्ट डे के एटॉमिक मास के बारे में पढ़ा था और उसके बाद molecules के बारे में पढ़ा था, एलिमेंट के बारे में पढ़ा था, साथ साथ आयंस के बारे में पढ़े थे। ऑलराइट, ये सब चीज़ें हम, अ, लास्ट टू लेक्चर में पढ़ चुके हैं। ये सब इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों। मोनोएटॉमिक, डायटोमिक, पॉलीएटॉमिक के बारे में हम सब यहाँ से पढ़ चुके हैं। एटोमिसिटी क्या होता है, ये सब चीज़ हम वहाँ पर लास्ट वीडियो में देख सक चुके हैं। आयंस, कैटायन, एनायन क्या होता है सब भी देख चुके हैं। अगर नहीं देखे तो आप जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप जाके इसको अच्छे से देखिए, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जो भी स्टूडेंट्स हैं या जो भी, अ, कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं, आइदर बीपीएससी, पीसीएस हो, किसी भी हाई लेवल का एग्जाम दोस्तों, या बीपीएससी टीआरई, आजकल टीआरई में देखिए आप नाइन टेंथ में जो, जो भी स्टूडेंट्स हैं, इवन सिक्स टू एट का भी एग्जाम देंगे, प्राइमरी का देंगे या एलिमेंट्री का देंगे, क्वेश्चन का लेवल जाके देख लीजिए वो कहाँ से क्वेश्चन उठा रहा है। नीचे तो है ही नहीं, आइदर नाइन टेंथ है या इलेवन ट्वेल्थ से क्वेश्चन उठा रहे हैं। तो आपको नाइन टेंथ का एनसीईआरटी तो बेहतरीन तरीके से आना चाहिए, तभी जाकर आप इलेवन ट्वेल्थ का एनसीईआरटी में थोड़ा बहुत बेसिक्स वगैरह भी समझ सकते हैं वहाँ पर। ओके, तो उनके लिए भी पढ़ना जरूरी है। इन सारे चैप्टर से क्वेश्चंस वगैरह सब पूछा गया है, आप जाके क्वेश्चन देख सकते हैं और टाइम टू टाइम हम बताएंगे भी किस प्रकार का क्वेश्चंस वगैरह फॉर्मूला सब पूछा है, हम बताएंगे। तो जो स्टूडेंट्स भी हैं नाइन्थ के, जो नाइन्थ में पढ़ रहे हैं वो भी देख सकते हैं। अगर टॉपिक में समझने में दिक्कत हो रहा है तो एक एक टॉपिक को यहाँ पर हम कंसेप्ट वाइज समझा रहे हैं। आज जो हमारा टॉपिक है यह है राइटिंग chemical formula. बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों, क्योंकि नाइन्थ के बाद जो आप टेंथ में जो भी स्टूडेंट्स जाएंगे ना, उनको chemical formula कैसे लिखे। जैसे कैल्शियम कार्बोनेट होता है तो कैल्शियम कार्बोनेट का सी एस सी ओ थ्री क्यों होता है, सोडियम कार्बोनेट है N A two C O three उसका फॉर्मूला क्यों होता है, सोडियम बाइकार्बोनेट का formula N A H C O three ही क्यों होता है। ठीक है, ये सब चीज़ इसके पीछे क्या रूल है, ठीक है, वो सारे चीज़ हम यहाँ पर सीखेंगे। बेसिक्स यहीं पर है। अगर जिसको ये समझ में नहीं आया ना तो वो आगे क्या होगा, रटते रह जाएगा दोस्तों। उसको लगेगा कि सब चीज़ को रटना ही होता है, लेकिन नहीं, आप बेसिक पर पकड़िए। तो बेसिक आप जैसे इसे schedule by step by step पढ़ते जाएंगे ना, डे बाय डे अगर प-, पढ़ते हैं, प्रिपरेशन करते हैं, तो आप आसानी से बेसिक्स वगैरह समझ सकते हैं, तब ज़्यादा प्रेशर नहीं पड़ेगा। अदरवाइज सब अंत में क्या होता है कि सब खिचड़ी हो जाता है याद करने के चक्कर में। तो यहाँ हम समझेंगे कि chemical formula हम लिखेंगे कैसे। आइए इसके बारे में देखते हैं। यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा गया है और बोर्ड वगैरह में तो पूछता है क्वेश्चन। देखिए, chemical formula, writing chemical formula. The chemical formula of a compound is a symbolic representation of its composition.
किसी भी कंपाउंड का chemical formula क्या होता है तो उसका सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है। जैसे हम कहेंगे कैल्शियम ऑक्साइड, अगर कहीं लिखा हुआ है कैल्शियम ऑक्साइड दोस्तों लिखा हुआ है तो इसका मतलब क्या हुआ, ये तो वर्ड इक्वेशन में हम लिख दिए हैं, वर्ड में लिख दिए हैं कैल्शियम ऑक्साइड। इसी को अगर सिंबॉलिक फॉर्म में लिखना होगा तो C A O, calcium oxide C A O लिख देंगे। लेकिन सी ए ओ ही क्यों हुआ, किसी के मन में होगा C A two O two क्यों नहीं हुआ, सी ए ओ टू क्यों नहीं हुआ, इस प्रकार का तो हो सकता है। तो उसके पीछे रूल है, वो पूरा पढ़ेंगे तो हम समझ जाएंगे कि सी ए ओ ही क्यों होता है कैल्शियम ऑक्साइड का फॉर्मूला, या दूसरा भी सोडियम क्लोराइड का एन ए सी एल ही फॉर्मूला क्यों होता है, वो हम आगे समझेंगे। तो हम बेसिक समझ रहे हैं कि chemical formula होता क्या है। तो किसी भी कंपाउंड को सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन, किसी भी कंपाउंड का जो भी कंपोजिशन होता है उसको हम सिंबल के फॉर्म में अगर रिप्रेजेंट करते हैं तो उसी को हम क्या कहते हैं, chemical formula कहते हैं। The chemical formula of different compound can be written easily. अलग अलग कंपाउंड का chemical formula आसानी से लिखा जा सकता है। इसके लिए हमको क्या होना चाहिए, कुछ, आ, सिंबल और कंबाइनिंग कैपेसिटी पता होना चाहिए। कंबाइनिंग कैपेसिटी क्या होता है ना, इसको हम वैलेंसी भी कहते हैं। हो सकता है किसी को वैलेंसी के बारे में पता होगा। वैलेंसी मतलब, आ, the number of element, the number of atoms या इलेक्ट्रॉन्स क्या होता है, गेन, लॉस्ट और shared to make a bond. मतलब बॉन्ड बनाने के लिए, अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए कोई भी एलिमेंट है कितना इलेक्ट्रॉन को गेन करता है, लूज करता है या शेयर करता है, उस नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन को हम क्या कहते हैं, वैलेंसी कहते हैं उसका, या उसी को कंबाइनिंग कैपेसिटी कहते हैं। आगे समझते हैं इसके बारे में। The combining power और capacity of an element is known as its valency. जो किसी भी एलिमेंट का जो कंबाइनिंग पावर होता है या उसका कैपेसिटी होता है उसी को हम उसका वैलेंसी कहते हैं। कंबाइनिंग पावर मतलब कंबाइन करने के लिए जो चाहिए। Valency can be used to find out how the atoms of an element will be combined with the atoms of another element to form a chemical compound. Valency का यूज़ कर सकते हैं हम, आ, वैलेंसी के यूज़ से हम पता कर सकते हैं कि कैसे कोई एलिमेंट किसी दूसरे एलिमेंट के साथ, आ, आपस में बॉन्ड बना रहा है, ठीक है। The valency of the atom of an element can be thought as a hands. Valency को आप किसी भी एलिमेंट का हैंड समझ सकते हैं, किसी भी एलिमेंट का हैंड समझ सकते हैं और, आ, जिससे वो किसी और को पकड़ता है या जुड़ता है। जैसे देखिए, human beings have two arms and an octopus has eight. Human beings के पास, हम लोग के पास दो हाथ होता है और ऑक्टोपस के पास आठ हाथ या उसका आठ आर्म भी बोलते हैं, ठीक है। If one octopus has to catch hold of a few people in such a manner that all the eight arms of the octopus and both arms of all the humans are locked. मतलब अगर इफ एक ऑक्टोपस को, अगर एक ऑक्टोपस को कुछ आदमियों को पकड़ना है, एक ऑक्टोपस है उसको कुछ आदमियों को पकड़ना है बराबर भागों में, मतलब अच्छे से उसको आदमियों को पकड़ना है, तो कह रहा है कि उस मैनर में इस तरीके से उसको कितना टोटल, चूंकि उसका आठ हाथ होता है तो उसको टोटल कितना आदमी चाहिए, तो चार आदमी की रिक्वायरमेंट होगा, तब जाके वो टोटल अपने सारे हैंड को जो है दूसरे मैन के साथ शेयर कर सकता है या लॉक कर सकता है। देखिए दोस्तों, ऑक्टोपस के पास आठ हाथ होता है, तो अपने दो आर्म से, हाथ मतलब यहाँ आर्म समझिए, अपने दो आर्म से वो तो दो आ-, मतलब एक आदमी को पकड़ लेगा, क्योंकि एक आदमी के पास भी दो हाथ होता है, ठीक है, तो दो आर्म से एक आदमी को पकड़ लिया, अभी भी तो उसके पास छः आर्म बचा हुआ है ना ऑक्टोपस के पास, तो उस फिर अगले दो से एक आदमी को पकड़ लेगा, फिर अगले दो से एक आदमी को पकड़ लेगा, फिर अगले दो से एक आदमी को पकड़ लेगा। तो मतलब टोटल ऑक्टोपस को अपने टोटल एट आर्म को अगर लॉक करना होगा ना, अपने टोटल एट आर्म को लॉक करना होगा ऑक्टोपस को, तो उसको चार आदमी चाहिए, क्योंकि एक आदमी मैक्सिमम दो ही आर्म को पकड़ सकता है, तो टोटल चार आदमी चाहिए, तब जाकर ऑक्टोपस का टोटल आर्म हमारा कंबाइन होगा, मतलब लॉक हो जाएगा। इस प्रकार से कह रहा है कि how many humans do you think the octopus can hold, कितना होल्ड ह्यूमंस को ऑक्टोपस जो होल्ड कर सकता है, तो ऑब्वियसली चार आदमी को ऑक्टोपस जो होल्ड कर सकता है। Do you get O H four, इससे आपको क्या मिलेगा, O H four. O H four का मतलब एक ऑक्टोपस है, एक ऑक्टोपस है और चार ह्यूमंस है, तब तो जाके उसका आठों का आठों आर्म लॉक होगा। The subscript four indicate the number of humans held by the octopus. ये जो चार है ये क्या बता रहा है कि ये चार आदमी को ऑक्टोपस जो है चार आदमी को पकड़ेगा तब जाके उसका आठों आर्म मतलब एक प्रकार से लॉक रहेगा। The valencies of some common ions are given below, कुछ कॉमन आयंस का वैलेंसी यहाँ पर दिए हुआ है, ये वैलेंसी ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। इसके पीछे भी लॉजिक है, अगर आपने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपने पढ़ा होगा या आगे पढ़िएगा तो उससे हम आराम से आसानी से वैलेंसी वगैरह निकाल सकते हैं, नहीं तो अगर कुछ चीज़ों को ध्यान रख सकते हैं तो आपके लिए और आसान हो जाएगा। देखिए हम यहाँ पर देख रहे हैं जैसे सोडियम का वैलेंसी है एन ए प्लस, जो सोडियम का वैलेंसी क्या है एन ए प्लस, क्योंकि फॉर्मूला सोडियम का सिंबल क्या होता है एन ए, तो एन ए प्लस हो गया। पोटेशियम का के प्लस, सिल्वर का ए जी प्लस, कॉपर का सी you plus. Copper one मतलब क्या है, कॉपर को ब्रैकेट में वन किया मतलब कॉपर जो है ना दोस्तों, देखिए कॉपर एक वहाँ पर है, एक कॉपर नीचे है। कॉपर ना दो ऑक्सीडेशन स्टेट में होता है, एक प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में, एक प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में, इसलिए कॉपर को ब्रैकेट में डाला है। तो किसी किसी में कॉपर प्लस वन वाला होता है, किसी किसी में कॉपर प्लस टू वाला होता है, याद रखिएगा। ये आगे हम बताएंगे किस में वन किस में two. Magnesium M G plus two के फॉर्म में मिलता है। कैल्शियम का valency C A plus two है, zinc Z N plus two, iron F E plus two, copper C O plus two, aluminium A L plus three. ये कैसे निकालते हैं? जैसे एल्यूमिनियम है दोस्तों, एल्यूमिनियम का valency A L plus three क्यों हो गया या थ्री क्यों हो गया? एल प्लस थ्री का मतलब थ्री है। तो देखिए एल्यूमिनियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको आता होगा लिखना। एल्यूमिनियम का एटॉमिक नंबर होता है तेरह, तो दो कॉमा आठ कॉमा तीन, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से हम क्या पता करते हैं कि उसका वैलेंसी वगैरह पता करते हैं। देखिए एल्यूमिनियम अगर, एल्यूमिनियम को अगर बॉन्ड बनाना है किसी के साथ, ठीक है, एल्यूमिनियम को स्टेबल होना है ना, तो क्या चाहेगा उसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में एट इलेक्ट्रॉन हो जाए। तो एट इलेक्ट्रॉन होने के लिए क्या करेगा, यहाँ तो एट तो है, तो ये तीन इलेक्ट्रॉन फालतू होता है, तो ये तीन इलेक्ट्रॉन को क्या करता है एल्यूमिनियम लूज कर देता है, किसी को दे देता है। और जैसे ही तीन इलेक्ट्रॉन किसी को देगा तो इसका आउटर मोस्ट ऑर्बिट में एट इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, इसका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा, ये स्टेबल हो जाएगा, तो इस पर चार्ज आ जाता है प्लस थ्री। इसलिए एल्यूमिनियम का वैलेंसी कितना है थ्री, मतलब तीन इलेक्ट्रॉन अगर किसी को दे देगा तब जाके ये अपना अपने आप को खुद को स्टेबल कर सकता है, इसलिए वैलेंसी थ्री हो गया। इसी प्रकार से मैग्नीशियम का जो वैलेंसी है प्लस टू, ये कैसे आया है, देखिए दो कॉमा आठ कॉमा दो, मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है? बारह। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे तो दो कॉमा आठ कॉमा दो। तो इस दो इलेक्ट्रॉन को अगर वो बाहर कर देता है मैग्नीशियम तो आउटरमोस्ट ऑर्बिट में एट इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, मैग्नीशियम स्टेबल हो जाएगा। इसलिए मैग्नीशियम का वैलेंसी कितना होता है? दो। हम बताए थे वैलेंसी का फॉर्मूला क्या होता है, सिंपल सा formula, the number of electron gained, या तो गेन करे या लूज करे या शेयर करे, जितना भी इलेक्ट्रॉन की संख्या कोई एलिमेंट गेन करता है, लूज करता है या शेयर करता है, वही उसका वैलेंसी हो जाता है। तो मैग्नीशियम यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन लूज करेगा तो मैग्नीशियम का वैलेंसी कितना हो गया? दो हो गया है। सिमिलर केस सोडियम का देखिए, सोडियम, सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितना? दो कॉमा आठ कॉमा एक। ऑल राइट, देखिए सोडियम का एटॉमिक नंबर इलेवन होता है, इसलिए दो कॉमा आठ कॉमा एक। सोडियम को अपना ऑक्टेट कंप्लीट करना है, आउटर ऑर्बिट में एट इलेक्ट्रॉन को रखना है, तो एक इलेक्ट्रॉन को लूज कर दे, ये जो बाहर वाला इलेक्ट्रॉन है लूज कर देगा तो आउटरमोस्ट ऑर्बिट में एट इलेक्ट्रॉन तो हो गया। तो इसलिए सोडियम कितना इलेक्ट्रॉन को लूज किया है? एक, इसलिए सोडियम का वैलेंसी कितना होता है? प्लस वन। ठीक है, एक मतलब जाना मतलब प्लस वन, इस प्रकार से वैलेंसी आता है। तो ऐसे करके हम सबका निकाल सकते हैं, लेकिन अगर आप चीज़ों को थोड़ा बहुत अगर लर्न कर सकते हैं ना तो आपके लिए आसान हो जाएगा फॉर्मूला लिखना। सिमिलरली जिंक का Z N plus two, iron भी प्लस टू में होता है, आयरन प्लस थ्री में भी होता है। जैसे देखिए यहाँ एक फॉर्म लिखते हैं एफ ई ओ दोस्तों, तो आयरन यहाँ पर प्लस टू में होता है। कैसे पता करेंगे? क्योंकि ऑक्सीजन का हमेशा वैलेंसी होता है माइनस का टू, तो ऑक्सीजन अगर माइनस टू में है तो आयरन कितना होगा? प्लस टू, तब जाके ये ओवरऑल जो हमारा कंपाउंड है ना, ये एफ ई ओ, ये हमारा न्यूट्रल कंपाउंड बनेगा। उसी प्रकार से एक है, एक फार्मूला होता है F E two O three, iron का एक है, आयरन ऑक्साइड का एक फार्मूला है F E two O three, जिसको फेरिक ऑक्साइड भी कहते हैं। यहाँ देखिए ऑक्सीजन पे चार्ज होता है माइनस टू, लेकिन तीन ऑक्सीजन है तो इस पे चार्ज हो गया कितना? माइनस का सिक्स, माइनस टोटल माइनस कितना हो गया? छः। तो हमको प्लस वाला भी छः चाहिए, प्लस वाला छः चाहिए तो ये कितना होगा? दो आयरन है, दो आयरन पे कितना हो गया? प्लस छः, तो एक आयरन पे कितना चार्ज होगा? प्लस थ्री। तो यहाँ जो आयरन है हमारा प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में है, ठीक है, ऑक्सीडेशन स्टेट वगैरह यही एक प्रकार से उसका वैलेंसी हुआ। तो आयरन कभी कभी प्लस टू में होता है, कभी प्लस थ्री में होता है। हाइड्रोजन एच प्लस, हाइड्राइड बोल दे तो एच माइनस, क्लोराइड बोल दे तो सी एल माइनस, ब्रोमाइड बोल दे तो बी आर माइनस, आयोडाइड बोल दे तो आई माइनस, ये सब hydro hydride, bromide, fluoride, iodide, ये सब कितना है? एक है, माइनस का एक। ऑक्साइड बोल दे ओ माइनस टू, सल्फाइड बोल दे एस माइनस टू, नाइट्राइड बोल दे एन थ्री माइनस। अमोनियम दोस्तों अब क्या है, पॉलीएटॉमिक स्पीसीज में आ जाते हैं। ये देखिए ये पॉलीएटॉमिक है, पॉलीएटॉमिक मतलब एक से ज़्यादा आयन यहाँ पर एटम्स होंगे। नाइट्रोजन भी है, हाइड्रोजन भी है, तो पॉलीएटॉमिक है। तो अमोनियम का क्या होता है, एन एच फोर प्लस, मतलब प्लस वन इसका वैलेंसी है। हाइड्रोक्साइड का ओ एच माइनस, मतलब माइनस वन इसका वैलेंसी है। नाइट्रेट होता है N O three minus. Hydrogen carbonate, इसी को बाई कार्बोनेट भी बोलते हैं, याद रखिएगा बाई कार्बोनेट, इसका फॉर्मूला है H C O three minus. Carbonate सुने होंगे, calcium carbonate C O three minus two, sulphite S O three minus two, sulphate S O four minus two. उसी प्रकार से एक होता है phosphate P O four minus three, ठीक है। तो ये कुछ आप आयंस का चार्ज वगैरह, पॉलीएटॉमिक भी है, मोनोएटॉमिक भी है, डायटोमिक भी है, उसका चार्ज वगैरह ध्यान रख सकते हैं।
अगर ध्यान रहेगा ना तो इससे क्या है कि आप फार्मूला लिखने में आपको आसानी हो जाएगा। आप देखिए कुछ नियम कायदे कानून बताया गया हम केमिकल फार्मूला लिखने से पहले। The rules that you have to follow while writing a chemical formula are as follows. किसी का भी केमिकल फार्मूला लिखेंगे ना तो कुछ रूल्स को आपको फॉलो करना होगा। वो रूल्स क्या क्या देखिए, सबसे पहला नियम पढ़ रहे हैं, द वैलेंसीज और charge on the ion must balance. Valency या चार्ज होता है किसी भी केमिकल फार्मूला में वो बैलेंस होना चाहिए। जैसे देखिए दोस्तों, हम कैल्शियम ऑक्साइड लिख रहे हैं, ऑक्साइड अभी देख के आए, ऑक्साइड का चार्ज कितना होता है, माइनस का टू, कैल्शियम का चार्ज कितना होता है, प्लस का टू। तो देखिए ओवरऑल ये कंपाउंड क्या हो गया हमारा न्यूट्रल, क्योंकि प्लस वाला भी दो है और माइनस वाला भी दिए, तो ये ओवरऑल क्या हो गया हमारा कंपाउंड न्यूट्रल हो गया। फिर देखिए when a compound consist of a metal and a non metal, जब कोई कंपाउंड किसी मेटल या नॉन मेटल से जुड़ के बनता है, ठीक है, जैसे मेटल नॉन मेटल का कंपाउंड, अब ये कैल्शियम ऑक्साइड लिखे दोस्तों, कैल्शियम क्या है, मेटल होता है, ऑक्साइड क्या होता है हमारा नॉन मेटल है। सोडियम क्लोराइड, सोडियम क्या है दोस्तों मेटल है, क्लोरीन क्या है हमारा नॉन मेटल है, ठीक है। उसी प्रकार से आयरन सल्फाइड, आयरन क्या हमारा मेटल है, सल्फाइड क्या है हमारा, सल्फर क्या है नॉन मेटल है। तो जब इस प्रकार का कोई कंपाउंड आ जाए, देखिए ना, when a compound contain metal and non metal, the name of the symbol of the metal is written first. तो नेम और सिंबल दोनों पहले हम किसका लिखेंगे, मेटल का लिखेंगे। जैसे कैल्शियम ऑक्साइड, कैल्शियम पहले लिखे हैं, मैग्नीशियम ऑक्साइड पहले मैग्नीशियम लिखे हैं, सोडियम क्लोराइड पहले सोडियम लिखे हैं। मेटल का नाम पहले लिखेंगे लेफ्ट साइड में और नॉन मेटल का नाम राइट साइड में लिखेंगे। For example calcium oxide C A O, sodium chloride N A C L, iron sulphide F E S, copper oxide C O E T C. Whereas oxygen, chlorine, sulphur are non metal and are written on the right. Whereas calcium, sodium, iron are ये सब मेटल है तो मेटल को हम क्या लिखते हैं, लेफ्ट साइड में लिखते हैं। ये दूसरा नियम था। पहला नियम था क्या, जो टोटल ओवरऑल जो वैलेंसी है, ओवरऑल जो चार्ज है वो बैलेंस होना चाहिए, हमारा इक्वल होना चाहिए। दूसरा क्या है हमारा कि मेटल नॉन मेटल से अगर कोई कंपाउंड बना हो तो मेटल को पहले लिखिए और लेफ्ट साइड में लिखिए और नॉन मेटल को राइट साइड में लिखिए। ऑल राइट, थर्ड नियम देखिए, in compound form with polyatomic ions. अगर कोई कंपाउंड पॉलीएटॉमिक आयन से बना होता है, जैसे बाइकार्बोनेट हो गया हमारा, हाइड्रोजन कार्बोनेट हो गया हमारा, अमोनियम हो गया, ये सब क्या है पॉलीएटॉमिक है, एक से ज़्यादा एटम था वहाँ पर। The number of ions present in the compound is indicated by enclosing the formula of ion in a bracket and writing the number of ions outside the bracket. मतलब उसमें जो है numbers of ion, the number of ions present in the compound, उस कंपाउंड में कितना वो आयन प्रेजेंट है ना, उसको दिखाने के लिए आपको ब्रैकेट का यूज़ करना पड़ेगा। जैसे हाइड्रोक्साइड होगा ओ एच माइनस, ठीक है, तो ओ एच को क्या कीजिए आप ब्रैकेट में डाल दीजिए। अगर दो ओ एच माइनस है तो दो ब्रैकेट के बाहर लिखना पड़ेगा, ठीक है। अगर कोई है जैसे कार्बोनेट होता है सी ओ थ्री, कार्बोनेट अगर दो होगा तो हमको ब्रैकेट डाल के तब दो देना हो, दो देना पड़ेगा बाहर में, क्योंकि यहाँ पर देखिए ना ये पॉलीएटॉमिक है, पॉलीएटॉमिक में आपको ब्रैकेट का यूज़ करना पड़ेगा। जैसे मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड में, अ, दो ऑक्साइड होता है तो दो ओ एच ग्रुप दो है, हाइड्रोक्साइड ग्रुप है, तो इसलिए हम ब्रैकेट डाल के दो डाले हैं। In case the number of polyatomic ion is one, अगर किसी केस में पॉलीएटॉमिक आयन का नंबर अगर एक होगा, the bracket is not required, वहाँ पर ब्रैकेट की संख्या हमको देने की जरूरत नहीं, क्योंकि एक है तो ब्रैकेट डालने की कोई नीड नहीं है। जैसे एन ओ एच में ओ एच एक होता है ना, एक ही ओ एच है तो यहाँ पर ब्रैकेट डालने की कोई नीड नहीं है।
आप देखिए फॉर्मूला ऑफ सिंपल कंपाउंड, कुछ कंपाउंड को हम फॉर्मूला लिखेंगे। The simplest compound which are made up of two different element are called binary compound. वो सिंपलेस्ट कंपाउंड, वो मतलब सिंपल से सिंपल कंपाउंड जो कि दो या दो से ज़्यादा डिफरेंट एलिमेंट से मिलकर बनता है, उसको हम बाइनरी कंपाउंड कहते हैं। Valencies of some ions are given, कुछ आयंस का वैलेंसी यहाँ पर दिया गया है। We can use the right to form, you can use this to write formula for compound. उसका यूज़ करके आप बहुत सारे कंपाउंड का फॉर्मूला लिख सकते हैं। While writing the chemical formula for compound we write the constituent element and their valency as shown below. किसी का भी केमिकल फॉर्मूला लिखना होगा ना, तो सबसे पहले आप क्या कीजिए, उसका सिंबल लिखिए। We write the constituent element, उस एलिमेंट का नाम लिखिए और उसके नीचे उसका वैलेंसी को लिखिए और उसको क्या कीजिए, क्रॉस ओवर कर दीजिए, मतलब क्रिस क्रॉस कर दीजिए। इसका उसके साथ मल्टीपल, उसका इसके साथ मल्टीपल, जैसे हम क्रॉस कराते हैं ना, क्रॉस कराते हैं दोस्तों, उस प्रकार से क्रॉस करा दीजिए, आपको मतलब फॉर्मूला मिल जाएगा। जैसे पहला हमारा फॉर्मूला ऑफ हाइड्रोजन क्लोराइड। देखिए हाइड्रोजन क्लोराइड का अगर हमको फॉर्मूला लिखना है तो कैसे लिखेंगे, बड़ा ही सिंपल है दोस्तों, एक बार सीख लीजिए, आपको ताउम्र काम देगा। ऑल राइट, एक मिनट, फॉर्मूला ऑफ हाइड्रोजन क्लोराइड। देखिए हाइड्रोजन क्लोराइड में कौन कौन एलिमेंट है, हाइड्रोजन है तो हाइड्रोजन लिख दिया गया, क्लोराइड मतलब क्लोरीन होगा तो क्लोरीन लिख दिए। हाइड्रोजन का वैलेंसी कितना, पीछे से देख के लिखिएगा तो एक, क्लोरीन का वैलेंसी कितना, एक है, हाँ चार्ज प्लस माइनस है तो वो हम चार्ज नहीं लिखेंगे, तो एक एक है। क्या कीजिए, क्रॉस कर दीजिए, इसको क्रॉस कर दीजिए, मतलब हाइड्रोजन के साथ वन, पहले जैसे पहले लिखेंगे हाइड्रोजन, और हाइड्रोजन के सामने क्या लिखेंगे, जो नीचे वैलेंसी है वन का वन लिखेंगे, फिर लिखेंगे क्लोरीन, क्लोरीन के नीचे वैलेंसी क्या है वन, तो वन लिखेंगे, तो क्या हो गया हमारा एच सी एल, ये हो गया हमारा हाइड्रोजन क्लोराइड। उसी प्रकार से हाइड्रोजन सल्फाइड लिखना है तो सिंबल लिखिए हाइड्रोजन, सल्फाइड का सिंबल क्या होता है, सल्फर का एस होता है, ठीक है, वो लिख दिए। हाइड्रोजन का वैलेंसी कितना होता है एक, सल्फर का वैलेंसी कितना होता है दो, फिर क्या कीजिए क्रॉस कर दीजिए। सबसे पहले लिखिए हाइड्रोजन, हाइड्रोजन लिख दिए, हाइड्रोजन को दो से क्रॉस कीजिए, जो एच टू हो गया, सल्फर का सल्फर लीजिए, सल्फर का एक लिखिए, ठीक है, तो ये हमारा ये कंप्लीट हो गया। कार्बन टेट्राक्लोराइड लिखना है, कार्बन का कार्बन हो गया और क्लोराइड का क्लोराइड हो गया, कार्बन का वैलेंसी चार, क्लोरीन का वैलेंसी एक, तो क्रॉस कर देंगे तो क्या हो गया सी सी एल फोर हो जाएगा हमारा। देखिए for magnesium chloride we write the symbol of magnesium plus two first followed by the symbol of anion C L minus, then their charges are criss crossed. जैसे मैग्नीशियम क्लोराइड का हमको अगर लिखना है ना, तो देखिए इस प्रकार से हम लिखेंगे। मैग्नीशियम का फॉर्मूला होता है एम जी, क्लोरीन का होता है सिंबल सी एल। मैग्नीशियम का चार्ज कितना होता है प्लस टू और क्लोरीन का चार्ज कितना होता है माइनस टू, फिर क्रॉस कर दीजिए तो M G C L two आपको मिल जाएगा।
Thus, the in magnesium chloride there are two chlorine ion, chloride ion for each magnesium ion. The positive and negative charges must balance. दोनों पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज आपस में बैलेंस होना चाहिए, जो पहला रूल था। And the overall structure must be neutral. और तो टोटल जो हमारा ये स्ट्रक्चर है M G C L two क्या होना चाहिए, न्यूट्रल होना चाहिए, उस पर कोई चार्ज नहीं होना चाहिए। Note that in the formula the charges on the ions are not indicated. Charges को हम यहाँ पर इंडिकेट नहीं करेंगे। फिर है formula for aluminium oxide. Aluminium oxide का हम फॉर्मूला कैसे लिखेंगे, देखिए एल्यूमिनियम का चार्ज लिख दिए तीन, ऑक्सीजन का फॉर्मूला लिख दिए माइनस टू और क्रॉस कर दिए, ठीक है, क्रॉस कर दिए। तो क्रॉस जैसे ही करेंगे तो एल्यूमिनियम के साथ आ गया टू और ऑक्सीजन का आ गया थ्री, तो एल टू ओ थ्री हो गया इसका फॉर्मूला। कैल्शियम ऑक्साइड का इसी प्रकार से लिखेंगे, कैल्शियम का चार्ज दो और ऑक्सीजन का चार्ज माइनस टू, क्रॉस कर देंगे तो कैल्शियम ऑक्साइड। हाँ याद रखिए यहाँ क्या होना चाहिए था, C A two O two होना चाहिए था, लेकिन जब सेम सेम आ जाए चार्ज जो है नीचे, ये चार्ज अगर सेम सेम आ जाए, एक एक आ जाए, दो दो आ जाए, तीन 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 आ जाए, चार चार आ जाए, तो क्या कीजिएगा ना, उसको हटा दीजिए, सिंपल लिख दीजिए सी ए ओ। सोडियम नाइट्रेट लिखना है दोस्तों, सोडियम का सोडियम, नाइट्रेट का N O three minus N O three, sodium का चार्ज होता है प्लस वन, नाइट्रेट का चार्ज होता है माइनस वन, सीधे क्रॉस कर दीजिए, N A N O three हो गया। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, कैल्शियम का प्लस टू और ऑक्साइड का होता है, हाइड्रोक्साइड का होता है माइनस वन, सी ओ एच का whole two S minus one हो गया, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट नोट देखिए, note that the formula of calcium hydroxide is C O H का होल टू एस। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला सी ओ एच का होल टू एस होना चाहिए, ना कि सी ए ओ एच का O H two. C O H two दूसरा हो गया कि एक कैल्शियम है, एक ऑक्सीजन है, दो हाइड्रोजन है, वो गलत हो गया, वैसा नहीं। We use bracket when we have two or more of the same ion in the formula. जब हमारे पास किसी फॉर्मूला में दो या दो से ज़्यादा आयंस हो जाता है ना, तो हम ब्रैकेट का यूज़ करते हैं। Here the bracket around O H with subscript two indicate that there are two hydroxyl group. जो दो ओ एच है ना, दो हाइड्रो जो है यहाँ पर, वो क्या बताया था कि यहाँ पर दो हाइड्रोक्सिल ग्रुप होता है, join to one calcium atom. In other word there are two atom each of oxygen and hydrogen in calcium hydroxide. देखिए सोडियम कार्बोनेट, सोडियम का सोडियम, कार्बोनेट का कार्बोनेट लिख दिया, सोडियम का वैलेंस होता है प्लस वन, कार्बोनेट का वैलेंस होता है माइनस टू, तो N A two C O three हो गया, क्रिस क्रॉस कर देंगे तो ठीक है। Formula of ammonium sulphate, ammonium का formula N H four, sulphate का फॉर्मूला एस ओ फोर, अमोनियम का वन प्लस और सल्फेट का टू माइनस, ठीक है। अमोनियम हो गया एन एच फोर का होल ट्वाइस, क्रॉस कराएँगे तो, और सल्फेट का एस ओ फोर, ये हो गया। तो ये हमारा केमिकल फार्मूला को हम कैसे इस प्रकार से लिख सकते हैं। आगे कुछ यहाँ पर देखिए, हम इसको आपको लिख के बताते हैं इन टेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा। सबसे पहले हमारा सोडियम ऑक्साइड, तो सोडियम का दोस्तों सोडियम लिख लीजिए, ऑक्साइड का क्या होता है, ऑक्साइड का सिंबल ओ लिख दीजिए। सोडियम पे चार्ज होता है वन, ऑक्साइड पे चार्ज होता है टू, और क्या करेंगे इसका हम क्रॉस कर देंगे, मतलब क्रिस क्रॉस कर देंगे, इसका उधर उसका उधर, तो एन ए के साथ आ जाएगा to, N A to, oxygen के साथ आ जाएगा वन, तो एन ए टू ओ हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा सोडियम ऑक्साइड का formula N A two O, ठीक है। फिर क्या है हमारा एल्यूमिनियम क्लोराइड है, देखिए एल्यूमिनियम क्लोराइड का हम आपको नीचे लिख के दिखाते हैं। एल्यूमिनियम का सिंबल ए एल, क्लोराइड का सिंबल सी एल, एल्यूमिनियम पर चार्ज होता है थ्री, क्लोराइड पर चार्ज होता है वन, ठीक है। क्रिस क्रॉस कर दीजिए, इसका उसके साथ, उसका इसके साथ, ठीक है। सबसे पहले लिखिए एल्यूमिनियम, तो एल्यूमिनियम का एल्यूमिनियम लिख दिए, एल्यूमिनियम के, के साथ कितना चार्ज जाएगा तो एक है तो एक जाएगा। फिर लिखिए क्लोरीन का क्लोरीन लिख दिए, क्लोरीन के साथ कितना जाएगा तीन जाएगा, तो हो गया A L C L three formula, simple. फिर है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, मैग्नीशियम का फॉर्मूला लिख दीजिए एम जी, हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला लिख दीजिए ओ एच, मैग्नीशियम पर चार्ज होता है प्लस टू, हाइड्रोक्साइड पर फॉर्मूला होता है माइनस वन, ठीक है। क्रिस क्रॉस कर दीजिए, क्रॉस क्रॉसिंग ओवर, इससे क्या होगा मैग्नीशियम हो जाएगा हमारा कितना एक, और ओ एच चूँकि पॉलीएटॉमिक आयन है तो ब्रैकेट लगाना जरूरी है, और ओ एच के बाद क्या होता है टू, तो एम जी ओ एच का होल ट्वाइस। सिंपल, बहुत सिंपल है दोस्तों, केमिकल फार्मूला लिखना बहुत आसान है। अगर आपको इससे ज़्यादा केमिकल फार्मूला लिखना है तो अगर क्वेश्चन चाहिए सीट के रूप में, प्रैक्टिस के रूप में, तो आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, हम आपको बहुत सारा क्वेश्चन अवेलेबल करवा देंगे। अब करा है write the name of the compound represented by the following formula. ये जो फार्मूला दिया है ना, इससे हमको कंपाउंड का नाम लिखना है आसानी से। कौन कौन कम एलिमेंट है उसका नाम लिख दीजिए, फार्मूला हो जाएगा अपने आप, उसका नाम हो जाएगा। जैसे यहाँ पर एल्यूमिनियम है और सल्फेट है, तो एल्यूमिनियम सल्फेट, इसका नाम क्या होगा दोस्तों, एल्यूमिनियम सल्फेट। एल्यूमिनियम सल्फेट हम बता देते हैं, शॉर्ट में आप लिख लीजिए। दूसरा कैल्शियम और क्लोराइड है तो कैल्शियम क्लोराइड हो जाएगा, इसका नाम क्या हो जाएगा सेकंड वाले का कैल्शियम क्लोराइड। तीसरे में क्या क्या है, के मतलब पोटेशियम और एसओ फोर मतलब सल्फेट, तो ये हो गया potassium sulphate. K N O three क्या हो गया हमारा, पोटेशियम नाइट्रेट हो गया। सी एस सी ओ थ्री क्या हो गया हमारा, कैल्शियम कार्बोनेट हो गया, याद रखिएगा। फिर है what is meant by the term chemical formula. जो केमिकल फार्मूला है उसका मतलब क्या होता है, तो हम अभी पीछे देख के लिखे पीछे देखे हैं कि the symbolic representation of compound, किसी भी कंपाउंड को हम जब सिंबल के फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं ना, उसी को हम क्या कहते हैं, उसका केमिकल फार्मूला कर, कह देते हैं। The symbolic symbolic representation of a compound is called is chemical formula. फिर है how many atoms are present in H two S molecule और P O four minus three ion. करा है कि हाइड्रोजन सल्फाइड मॉलिक्यूल में कितना एटम्स है। देखिए ना एच टू एस कितना सिंपल है, ये क्या बता रहा है, यहाँ देख के पता चल रहा है कि हाइड्रोजन का दो एटम है, सल्फर का एक एटम है, तो टोटल कितना एटम है यहाँ पर, तीन एटम है, सिंपल। फिर है हमको phosphate P O four minus three, P O four minus three, ये थ्री माइनस है ना दोस्तों, ये क्या है, चार्ज है, ये चार्ज बता रहा है। और ये क्या बता, पी मतलब एक फॉस्फोरस है, एक फॉस्फोरस है प्लस चार ऑक्सीजन है, तो टोटल कितना एटम हो गया, पाँच एटम, चार ये ऑक्सीजन है, एक फॉस्फोरस, तो टोटल पाँच एटम हो गया, ठीक है, तो ये हमारा पाँच हो गया। अब है molecular mass and mole concept. Mole concept बड़ा ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको ध्यान रखिए, हम पढ़ाएंगे इसको अच्छे से और उसके बाद ही हमारा टॉपिक समाप्त हो जाएगा। बट जो भी लेक्चर, लेक्चर एक या लेक्चर दो लेंगे उसका जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन भी एक एक क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व करेंगे। आ, आपको कैसा लगेगा तो, तो बाद में बताइएगा ही, ठीक है। अभी तक जो समझ में आए वीडियो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और कोई क्वेरी हो तो वो भी ज़रूर बताइएगा कि आपको कहाँ से आ, कोई प्रॉब्लम हो रहा है वो बताइएगा। अच्छा लगा तो अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए, खूब पढ़िए। और जो B P S C T R E वाले हैं थ्री पॉइंट टीचर वाले का जो, जो तैयारी कर रहे हैं ना bpsctre3 का, तो उनके लिए भी है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो भी जरूर इसको बनाइए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन जो है पूछा जाएगा, एनसीईआरटी से डायरेक्ट इन टेक्स्ट क्वेश्चन उठा देता है, सवाल बन जाता है। ऑलराइट दोस्तों, कोई क्वेरी है तो जरूर कमेंट सेक्शन में पूछिएगा, और तब तक बहुत बहुत धन्यवाद, पढ़ते रहिए, जय हिंद।